हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों के सामने चार इंपॉर्टेंट रेलवे कोटास के बारे में बात करने वाला हूं, जिससे आप लोगों का टिकट कंफर्म हो सकता है। 95% चांसेस है आप लोगों का टिकट कंफर्म हो जाएगा। सबसे पहले लेडीज कोटा, दूसरा lower berth senior citizen quota, तीसरा पर्सन विथ डिसेबिलिटी कोटा और चौथा जो कि थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, पर आप लोग अगर वहां पे चेक करो तो शायद आप लोगों को टिकट मिल सकता है, वो है प्रीमियम तत्काल कोटा। तो अभी मैं आप लोगों को मोबाइल पे लेके चलता हूं और आप लोगों को बताता हूं कि डिफरेंसेस क्या होते हैं, क्योंकि हम लोग जब भी टिकट बुक करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जनरल कोटा में कर लेते हैं और यूजुअली जनरल कोटा में सब करते हैं, तो क्या होता है कि हम लोगों को सीट नहीं मिल पाता है। ठीक है, तो आइए अभी हम लोग क्या करते हैं, आपको प्रूफ के साथ में अपने मोबाइल से कैसे टिकट बुक कर सकते हैं कंफर्म, वहां पे लेके चलते हैं। आइए गाइस,
जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोगों ने आईआरसीटीसी का ऐप खोल रखा है और हम लोगों को कहाँ जाना है और कहाँ तक जाना है। फ्रॉम, जैसे मैंने सर्च किया है C M C S T M, मतलब बम्बई से लेकर हावड़ा तक जाना है, कलकत्ता तक। अभी यहाँ पे देखिए मैंने जनरल में मैं सर्च करके दिखा रहा हूँ, तो जनरल में देखिए अभी आप यहाँ पे स्लीपर में खोलिएगा तो आपको आर एस सी दिखा रहा है, ठीक है। फिर दूसरा ट्रेन खोलिएगा तो वेटिंग दिखाएगा, तीसरा ट्रेन देखिए आपको सब में जनरली आर एस सी या वेटिंग दिखाएगा। लेकिन मैं अभी आप लोगों को यही चीज़ को मतलब अवेलेबल करके दिखाता हूँ कि कैसे होगा। अब यहाँ पे पेंसिल में खोलिए, उसके बाद यहाँ पे देखिए कोटा लिखा हुआ है, कोटा में आप लेडीज़ सेट कीजिए। लेडीज़ का मतलब ही आप लोग जानते हैं, लेडीज़ का मतलब कि बस ये जो कोटा है लेडीज़ लोग के लिए है, जेंट्स लोग मत कीजिएगा वरना ये चीज़ इनवैलिड हो जाएगा। लेडीज़ लोग कीजिएगा। लेडीज़ लोग जब आप नीचे आके कोटा में कीजिएगा तब आप देखिए यहाँ पे जैसे ही आप कीजिएगा तो आपको अवेलेबल दिखेगा, जैसे ये देखिए, ठीक है। फिर आप यहाँ पे खोलिएगा, कुछ कुछ ट्रेन में नहीं भी मिलेगा गाइस, कुछ कुछ ट्रेन में आपको मिल भी जाएगा, जिस जिस ट्रेन में अवेलेबल होगा उस उस ट्रेन में आपको मिल जाएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये सब में अवेलेबल है, तो आप लेडीज़ लोग यहाँ से बुक कर सकते हैं। अब आगे हम लोग बात करेंगे lower berth senior citizen quota का। गाइस जैसा कि अभी आप लोग देख सकते हैं, अभी हम लोग यहाँ पे जनरल में सर्च करेंगे lower berth senior citizen quota का, तो देखिए अभी आपको यहाँ पे क्या दिखाएगा, जहां हम लोग यहाँ पे क्लिक किए देखिए यहाँ पे दिखा रहा है 69 वेटिंग लिस्ट, लेकिन यही चीज़ को हम कंफर्म कर सकते हैं कैसे? अगर आप एक प्रेग्नेंट औरत है तो आपको एक बर्थ मिल जाएगा। अगर आप सीनियर सिटीज़न हैं, अगर महिला है या पुरुष है, अगर आप सीनियर सिटीज़न में आते हैं तो आपको ये एक बर्थ मिल जाएगा। चलिए अभी हम लोग क्या करेंगे, जहाँ जनरल था वहाँ पे लोअर बर्थ सीनियर सिटीज़न में करके बुक करेंगे। जैसे ही हम लोग नीचे आएंगे, अभी मैं ठीक वही ट्रेन को दिखाऊंगा। देखिए अभी मैं स्लीपर में खोलूंगा, देखिए अभी आप लोगों के लिए 45 सीट खाली है, आप वहां पे जाके अपना आराम से सीट ले सकते हैं। आप लोग जितना सीट चाहें उतना सीट लोअर बर्थ में ले सकते हैं सीनियर सिटीजन कोटा तहत। और अगर आप प्रेग्नेंट औरत हैं तो आप यहाँ से अपना सीट को कंफर्म करा सकते हैं। अभी तो हम लोगों ने लेडीज़ देख लिया, अभी lower berth senior citizen quota देख लिया, अभी हम लोग देखने जा रहे हैं पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़। ठीक है, अब यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि आपको लिखा हुआ आएगा कि जब भी आप लोग यहाँ पे सफ़र करें तो अपना कोई प्रूफ लेकर सफ़र करें कि आप लोग डिसेबल पर्सन हैं। ठीक है, इसको हम लोग यहाँ ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे तो और वही ट्रेन देखेंगे, तो आप लोग को नीचे लाइए और वही ट्रेन को सर्च कीजिए जहाँ पे वेटिंग लिस्ट था। अभी देखिएगा आप लोगों के लिए सीट, दो सीट अभी भी खाली है और आगे भी रहने वाली है। तो आप लोग अपना टिकट, जो भी इंसान जो डिजेबल है वो लोग आराम से इस कोटा के तहत अपना सीट को बुक कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आप लोग ऐसे आराम से अपना यात्रा को अच्छे से सफ़र को कर पाइएगा। गाइस अब हम लोग आ गए अपने लास्ट कोटा की तरफ। ये है प्रीमियम तत्काल कोटा। अब ये प्रीमियम तत्काल क्या होता है, देखिए आप लोग सब जानते हैं कि गाड़ी में तत्काल कोटा होता है, लेकिन तत्काल के बाद में भी एक कोटा रहा जाता है, उसको कहते हैं हम लोग प्रीमियम तत्काल कोटा। अब प्रीमियम तत्काल के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा कि गाड़ी आज जाना है या कल जाना है, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा दोस्त कि आपको हमेशा प्रीमियम तत्काल कोटा में सीट तो मिल जाएगा, 95% चांस है कि आपको सीट मिल जाएगा, लेकिन फेयर जो है वो ज़्यादा होगा। जैसे देखिए अभी 41 सीट अवेलेबल है, लेकिन क्या है कि इसका फेयर जो है वो बहुत ज़्यादा है, नॉर्मल से बहुत ज़्यादा है। जैसे 3535 रुपीज़ ये है इसका फेयर। लेकिन अगर यही चीज़ हम तत्काल कोटा में अभी जाके सर्च करें तो आपको यही गाड़ी में नहीं मिलेगा। आइए हम लोग तत्काल कोटा को भी एक बार सर्च करके देखते हैं कि इस गाड़ी में हम लोगों को तत्काल कोटा में मिलता है या नहीं मिलता है। तो चलिए तत्काल कोटा में देखते हैं। तो तत्काल कोटा में छः वेटिंग है।
तो इसीलिए, और इसका देखिए प्राइस भी क्या है, twenty five hundred fifty rupees. तो तत्काल कोटा उससे कम में आती है और जो नॉर्मल फेयर होता है जिसमें बोलते हैं जनरल फेयर, वो इससे भी कम होता है इस गाड़ी का। तो यही डिफरेंस होता है कि आपको इमरजेंसी में प्रीमियम तत्काल कोटा आपको बहुत हेल्प करता है जाने में। आशा करते हैं गाइस कि आप लोगों को ये चारों कोटा समझ में आया होगा और अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट्स करके मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोग पूछ सकते हैं। टिल then आप लोगों का जर्नी बहुत अच्छा से हो और आप लोग जर्नी एंजॉय कीजिए, रास्तों का मज़ा लीजिए। इंडियन रेलवे, जय हिंद।